और दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर। फ्रेंड, चैप्टर नंबर टू आर्थिक विकास और समृद्धि हमारा चल रहा है, जिसमें आज हम आठवां लेक्चर देखेंगे। ये video basically I S P C standards के लिए है और 2021 से लेके 2024 तक का जो भी एग्ज़ाम्स दे रहे हैं तो ये वीडियोस देख सकते हैं। बाकी इंट्रोडक्शन का वीडियो जरूर देख लीजिएगा, सारे कंसेप्ट्स वहाँ से क्लियर हो जाएंगे। चलिए फिर शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले कुछ प्रमोशन, ये कुछ किताबें हैं। बाकी हिंदी मीडियम से अगर बात करें तो 2020 में का जो पेपर हुआ है, मैंने 43 एस्पिरेंट्स जो है हमारे वो मेंस एग्ज़ाम्स फ़िलहाल इस साल दे रहे हैं। एक एक बंदे का फीडबैक मैंने टेलीग्राम पे डाल दिया है, तो प्लीज़ टेलीग्राम पे Arora IAS को ज्वाइन करके वहाँ से आप जो है चीज़ें देख सकते हैं। बाकी इन नंबर पे कॉल करके पीजीपी गाइडेंस से रिलेटेड आप बात कर सकते हैं। फ़ीस पंद्रह हज़ार रुपये है, क्योंकि काफ़ी एफर्ट्स लगते हैं, काफ़ी चीज़ें करानी होती हैं, तो इस वजह से। बाकी टेस्ट सीरीज़ है, आप इसको भी चेक कर सकते हैं। ये रिजल्ट्स हैं, बाकी इसको आप Arora IAS की वेबसाइट पर जाके यहाँ फीडबैक पर जाके आप देख लीजिएगा। चलिए देखिए दोस्तों, लास्ट में हमने कंसेप्ट को समझा था कि आर्थिक विकास का मतलब क्या होता है। एक बहुत डेप्थ के अंदर अगर हम बात करें तो हमने आर्थिक विकास के कंसेप्ट को बहुत ज़्यादा मतलब गहराई से जो हमने जो है समझने की कोशिश करी थी। आज हम आर्थिक विकास की मूलभूत आवश्यकता को समझने की कोशिश करेंगे। इसका मतलब यहाँ, यहाँ पे ये है कि देखो आखिर वह कौन सी मूलभूत आवश्यकता है आर्थिक विकास के लिए। कंसेप्ट्स को तोड़ें तो आखिर कुछ ना कुछ किसी न किसी चीज़ की आवश्यकता तो होती है ना। तो अगर मैं बात करूं तो अलग-अलग अर्थशास्त्रियों ने, जैसे कि यहाँ पे हिब्स है और पॉल है, इनके नाम इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, तो आप इन, आपको इनके नाम के ऊपर नहीं भागना है। इनका तो मेन मुद्दा यहाँ पे या इस चीज़ को समझना है कि आखिर ये क्या कह के गए, ये हमारे लिए जो है ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमें जो है देखने को मिलता है। तो बेसिकली इन्होंने ये बोला कि भाई छः प्रकार की अगर बात करें तो हमें कुछ सामाजिक सूचकांक पे हमें विचार मतलब किया, और इन्होंने ये बोला कि आर्थिक विकास के अंदर ये कुछ आवश्यकता के तौर पे चीज़ें जो हमें देखने को मिलती हैं। कहने का मतलब यहाँ पे ये यही हुआ कि यहाँ पे आवश्यकता है और यहाँ पे सूचकांक है। ये बोलते हैं कि भी आर्थिक विकास की जो मूलभूत आवश्यकता होती है उसमें शिक्षा, स्वास्थ्य, खाद्य, स्वच्छता, जल आपूर्ति और आवास को जो है यहाँ पे शामिल करना चाहिए। मैं ये क्वेश्चन ये भी है कि मैं क्यों करा रहा हूँ यूपीएससी में ये मूलभूत आवश्यकता। ये इसलिए करा रहा हूँ कि खुदा ना खास्ता यूपीएससी क्वेश्चन पूछ ले, कंसेप्ट बेस्ड ही क्वेश्चन पूछेगा आने वाले टाइम में, तो आर्थिक विकास की मूलभूत आवश्यकताओं में क्या-क्या शामिल किया जा सकता है। तो जो स्मार्ट एस्पिरेंट्स होते हैं वो ठीक है शिक्षा को आंसर दे देंगे, हाँ शिक्षा इंक्लूड होगा, स्वास्थ्य, खाद होगा, जल आपूर्ति, आवास भी होगा। लेकिन काफ़ी लोग हो सकता है स्वच्छता को लेके थोड़ा सा असमंजस में पड़ सकते हैं, यार हो भी सकता नहीं भी हो सकता, तो जिसके कारण मैं आपको यहाँ पे ये सारे टॉपिक्स करा रहा हूँ। बाकी शिक्षा में स्कूल में नामांकन कितना है, स्कूल में समावेदी कितनी है, स्वास्थ्य में शिशु मृत्यु दर, पोषण, ये सब चीज़ों का आकलन किया जाता है। खाद में प्रति व्यक्ति कैलोरी आपूर्ति क्या होनी चाहिए, स्वच्छता में स्वच्छता प्राप्त जनसंख्या का प्रतिशत कितना है, जल आपूर्ति में बात करें तो जल आपूर्ति स्वच्छ जल आपूर्ति प्राप्त जनसंख्या से रिलेटेड क्या चाहिए, आवास कैसा रहे या फिर या फिर है भी या नहीं है, तो इस तरह की चीज़ों को जो है इसमें अगर बात करें तो मूलभूत आवश्यकताओं को जो है इसमें शामिल किया जाता है।
बाकी आर्थिक विकास के कुछ कारक भी होते हैं, जिसमें कारक की बात करते हैं दो कारक हमें देखने को मिलते हैं, आर्थिक और अनार्थिक। आर्थिक मतलब जो आर्थिक कारक हैं और अनार्थिक मतलब जो सोशल टाइप के मतलब कारक, थोड़े से सोशली टाइप के कारक हमें जो है देखने को यहाँ पे मिलते हैं, जिसमें जिसमें पूंजी निर्माण, आखिर उस देश का पूंजी निर्माण क्या है, प्राकृतिक संसाधन उस देश के क्या हैं, आर्थिक प्रणाली उस देश की क्या है, वित्तीय स्थिति क्या है उस देश की, विदेशी व्यापार कैसा है उस देश का, विकासात्मक नियोजन का मतलब यहाँ पे ये होता है कि आखिर कोई चीज़ नियोजनात्मक तरीके से चले, आखिर क्यों हमारे देश में पंचवर्षीय योजनाओं को लाग लाया गया, ताकि हम अपने देश की जो है विकास गति को जो है आगे बढ़ा सकें। तो जिसके कारण इस इसी के मतलब कि इसी के कारण मतलब विकासात्मक नियोजन का जो कंसेप्ट हमें जो है देखने को मिलता है, ता, ताकि एक नियोजन प्रक्रिया प्रक्रिया के माध्यम से, चाहे वो नियोजन पाँच साल का भी हो सकता है, पच्चीस साल का भी हो सकता है, तो उसमें आखिर जब हम नियोजन करते हैं तो डेफिनेटली फिर उसमें विकास संबंधित कार्य भी शामिल होते हैं। तो इस तरह की चीज़ों को जो है आर्थिक घटक के तौर में इसमें जो है शामिल किया जाता है। अनार्थिक घटक की अगर हम बात करें तो इसके अंदर अगर हम बात करें तो भाई आपका हो गया लाइक मानव संसाधन कैसा है, क्योंकि जिस देश का मानव संसाधन जितना अच्छा होगा उस देश की प्रगति उतनी ज़्यादा अच्छी होगी। फिर सामाजिक प्रणाली कैसी है, राजनीतिक घटक किस प्रकार के हैं। सामाजिक प्रणाली का मतलब यहाँ पे ये हो गया कि भाई समानता व्यवहार, कुछ इस तरह की चीज़ें, साथ में राजनीतिक घटक, न्यायपूर्ण सामाजिक संगठन, विकास की आकांक्षा क्या क्या है उस देश की, कि वहाँ पे इनोवेशन हो रहा है नहीं हो रहा है, कुछ इस तरह की चीज़ें, मतलब इनोवेशन की तरफ, नवोन्मेषी की तरफ आगे बढ़ रहे हैं नहीं बढ़ रहे हैं, या फिर वो रट्टा मार रट्टा मार गधा वाली फिलॉसफी, तो इस तरह की चीज़ें मतलब नहीं होनी चाहिए। तो ये कारक इसलिए इंपॉर्टेंट है कि यूपीएससी अगेन यहाँ से प्रीलिम्स से क्वेश्चंस निकाल सकता है कि आपको बोल सकता है कि आर्थिक घटक के अंदर आपको कुछ ऑप्शन देगा और टेढ़ा मेढ़ा करके दे देगा और आप फंस जाएंगे। तो इस चीज़ वजह से एक एक मेरी पीपीटी को बहुत ध्यान से आपको नोट्स बनाना चाहिए, जैसे कि मैंने आपको पहली वीडियो में बता दिया था। अब देखिए आर्थिक विकास की कुछ अवस्थाएं भी देखने को मिलती है। अवस्था इन द सेंस यार ये है कि <coughs> आप ऐसे, एक मिनट <coughs> एक सेकेंड, इसमें मतलब यहाँ पे ये होता है कि भाई आखिर कौन कौन सी अवस्थाएं होती हैं आर्थिक विकास के लिए। देखो आर्थिक विकास में ध्यान रखिएगा, आर्थिक विकास में मतलब कुछ एक तरह से बात करें तो कुछ कुछ स्तर भी होते हैं। जैसे कि अब देखिए, जैसे कि हम हैं, हम लोग हैं भाई, अगर अगर हमारे भारत, अगर हम बात करें मानव का विकास हुआ, विकास अगर हुआ तो पहले वो लाइक चिंपांजी टाइप के थे, बंदर टाइप के थे, फिर उसके बाद धीरे धीरे विकास हुआ, राइट, मानव इंसान का। ऐसे ही अगर बात करें तो भारत का विकास हुआ तो भाई पहले हम बात करें तो हम हड़प्पा सभ्यता से स्टार्ट हुए, अगर हम देखा जाए तो हड़प्पा सभ्यता थी, फिर उसके बाद ऋग्वैदिक काल आए, फिर उसके बाद आ, क्या नाम मौर्य काल आया, फिर उसके बाद गुप्ता काल आया, आफ्टर गुप्ता काल आया, चोला आया, चाणक्य, ये इस तरह के, राइट, कुछ इस, इस तरह की चीज़ें आई। फिर उसके बाद दिल्ली सल्तनत आई, फिर मुग़ल आए, फिर ब्रिटिश आए, फिर आज़ादी मिली, फिर आज के समय दूर है। तो ये आप देखें, थोड़ा सा चीज़ को एनालिसिस करें तो ये क्या है, ये अवस्था से मतलब भारत आज के समय इस तरह से प्रगति अगर हम बात करें तो क्या नाम है, प्रगति के तो तौर पर मतलब आगे कर रहा है। इन शॉर्ट अगर मैं बात करूँ तो कहने का मतलब दोस्तों यहाँ पे ये है कि ये क्रमिक प्रक्रिया है, मतलब एक विकास की प्रक्रिया, हर चीज़ का यहाँ पे जो है विकास होता रहता है, यानी कि लगातार, यानी कि वर्ड जब आता है लगातार, तो ये एक तरह से लगातार वाली जो है मैं प्रक्रिया जो है मैं जो है यहाँ पे देखने को मिलती है। यहाँ पे मैं मैं आपको ये समझाने की कोशिश यहाँ पे जो इस पूरे पीपीटी को बाकी आप पढ़ लेना, मैं आपको जैसे यहाँ पे कंक्लूजन ये बोलूँगा कि हर एक हर एक चीज़ का एक, एक अवस्था होती है। जैसे कि अगर आज के समय यूके है अगर इतना रिच बना है तो कहीं ना कहीं उससे पहले अगर बैकग्राउंड में वो भी पुअर था, राइट। उसने काफ़ी ज़्यादा मतलब देशों को लूटा, मतलब कि वहाँ साम्राज्यवाद फैला के अपनी आर्थिक स्थिति जो है बहुत ज़्यादा मजबूत करी, तो इसके बाद आज जो है रिच हुआ है। तो इसी के जैसे हर एक आर्थिक विकास की अगर हम बात करें तो इसकी भी एक अवस्था होती है। ऐसा नहीं है कि कोई पिछड़ी, अगर कोई मतलब पिछड़ी अर्थव्यवस्था तुरंत कोई एकदम विकसित, मतलब कि एकदम विकसित नहीं हो जाएगी, उसका एक विकास होगा। तो चार तरह के स्टेज के ऊपर अगर हम बात करें तो चार चार तरह के स्टेट्स होके कोई भी अर्थव्यवस्था जो है निकलती है। अलग अलग शास्त्रियों ने अलग अलग क्लासिफिकेशन दिया है, कोई चार बोलता है, कोई छः भी बोलता है, बट हम हमारा कंक्लूजन यहाँ पे ये है कि एक स्तर रहेगा, एक अवस्था ज़रूर रहेगी, चाहे उसमें चार अवस्थाएं हों, चाहे उसमें छः हों, चाहे उसमें आठ भी हों, चाहे किसी में तीन भी हों। तो मतलब कहने मतलब ये कि एक अवस्था के साथ जो चीज़ें होके ज़रूर जो है निकलेंगी। और दूसरी बात इसमें मैं यहाँ पे ये भी कहना चाहूँगा कि कि किसी भी अवस्था को बाईपास नहीं किया जा सकता। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर समझाने की कोशिश करूँगा यहाँ पे, देखिएगा, मान लीजिए जैसे कि मान लीजिए मैं मान के चलता हूँ, जैसे मान लीजिए भारत है हमारा, मान लीजिए भारत की चार स्टेज, हम अगर हम stage one, stage two, stage three और स्टेज फोर अगर हम मान लीजिए हम करते हैं, राइट। मान लीजिए स्टेज वन को अगर हम बात करें तो हम बोल बोल सकते हैं कि भाई हड़प्पा से हड़प्पा से मान लीजिए आप चोला तक एक स्वर्ण काल के तौर पे हमें जो चीज़ें देखने को मिली। फिर चोला तक आप बोल सकते हो, फिर चोला के बाद आप बात करें तो अरब आए, अरब से लेके आप बोल सकते हैं मुग़ल तक, राइट। फिर यहाँ पे आप बोल सकते हैं ब्रिटिश से आज़ादी तक, आज़ादी उन्नीस सौ सैंतालीस तक, और उन्नीस सौ उन्नीस सौ अड़तालीस से दो हज़ार बीस तक। ये स्टेजेस आपको समझ आ गया। अब यहाँ पे देखें, यहाँ पे एक अलग अलग तरह का विकास हमें जो है देखने को मिला। तीव्र विकास हमें चौथी स्टेज में जाके देखने को मिल रहा है, आगे पांचवी स्टेज भी होगी। जब भाई भारत जब होगा तो बहुत ज़्यादा इनोवेशन की तरफ बढ़ जाएगा, और एक ऐसे भी टाइम आएगा जब भारत एक विकसित देश में भी जो है आएगा, राइट। तो इस कहने का मतलब ये है कि हर एक जब स्टेज होती है तो हो सकता है कोई किसी की स्टेज छोटी हो, मान लो ये 700 साल की है, ये मान लो 500 साल की, मैं जस्ट एक आइडिया आपको दे रहा हूँ, मान लो ये 200 साल की है, ये कुछ आगे लंबी होगी। कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे जो छोटी अवस्था, मतलब जो भी स्टेज है उसका हो सकता है उसका काल छोटा हो, ध्यान समझिएगा, हो सकता है इसका काल जो है छोटा हो, मान लो या सौ सौ वर्ष भी हो सकते हैं, लेकिन इनको बाईपास नहीं किया जा सकता। बाईपास का मतलब ये है कि डायरेक्ट स्टेज वन से डायरेक्ट स्टेज थ्री पे नहीं आएगी, वो कहीं ना कहीं स्टेज टू भी पे एंटर होगी, फिर इसके बाद स्टेज थ्री भी आएगा और इसके बाद स्टेज फोर भी आएगा। मतलब बाईपास इसको बिल्कुल नहीं कर पाएंगे। कहने मतलब यहाँ पे इसी के जैसे आर्थिक विकास के अंदर भी यही होता है कि किसी भी चीज़ को बाईपास नहीं किया जाता। हो सकता है उसकी जो स्थिति हो, मतलब कि मतलब कहने मतलब है कि हो सकता है जैसे कि मान लो ये स्टेज हो, मान लो स्टेज टू ही बहुत छोटी हो, मान लो मान लो कि स्टेज टू ही बहुत छोटी है, लेकिन स्टेज टू में कहीं ना कहीं आर्थिक विकास आएगा और उसके बाद आर्थिक स्टेज थ्री में जाके जो है वो कन्वर्ट होगा। ऐसा नहीं है कि मतलब स्टेज वन की जगह स्टेज थ्री में डायरेक्ट कोई आर्थिक मतलब भारत चला जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं है। तो कहने का मतलब ये है बाईपास नहीं किया जा सकता है। और साथ में तो यहाँ पे एक वर्ड आपको मिलेगा नामुमकिन, यानी कि ये बोलते हैं कि ये संभव हो सकता है कोई देश अपने सक्रिय प्रयत्नों के फलस्वरूप विकास की प्रत्येक अवस्था में पड़े रहने की अवधि को कम कर ले, जो भी है जो मैंने आपको स्टेज बताई, परंतु ये नामुमकिन है कि इस उन आ, उसके आ, मतलब उसके मतलब कि उसने विकास की प्रत्येक अवस्था की परिधि को छुआ ना हो। तो यहाँ पे क्वेश्चन एक आएगा, आ सकता है कि भाई नामुमकिन वाला वर्ड जब आ गया तो आप बोलोगे यार ये तो काफ़ी कंट्राडिक्शन वर्ड है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग वर्ड है, तो मुझे लगता है कि ये स्टेटमेंट गलत होगा, लेकिन ऐसी सिचुएशन में स्टेटमेंट ठीक होगा, राइट। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि हर एक की एक स्टेज होती है, एक पड़ाव आता है और हर एक पड़ाव को पास करना होता है। हो सकता है वो पड़ाव जो हो वो कम हो, लेकिन हर स्टेज के बाद, लेकिन उस उस स्टेज को वो ज़रूर छुएगा, भले ही उस स्टेज की जो है मतलब कहने का मतलब ये कि आयु उसकी मतलब जो भी एक स्टेज हो उसकी समय सीमा कम हो, लेकिन कहीं ना कहीं उसको जो है टच करेगा। यही मेरा यहाँ पे इस पूरी हिस्ट्री मतलब कराने का मतलब यहाँ पे इसका मतलब कि आर्थिक विकास को समझाने का यहाँ पे मेरा कारण था। बाकी अलग अलग अर्थशास्त्रियों ने अलग अलग आर्थिक विकास की अवस्थाएं बताई हैं, जैसे कि कुछ राष्ट्रवादी अर्थ फ्रेडरिक लिस्ट ने भी बोला कि भैया कुछ पांच तरह की अर्थव्यवस्था हो सकती है, जैसे जंगली, चारागाह, कृषि व्यवस्था, उद्योग उन्नत। ये इतना काम करने जैसे आपको आपके दिमाग को थोड़ा सा खोलने के लिए स्पेशली मैं ये बता रहा हूँ। फिर से जैसे फिर ये हिल्डर बॉन्ड थे, इन्होंने भी तीन तरह की अवस्था बताई, वस्तु विनिमय अवस्था, मुद्रा अवस्था, साख अवस्था। तो इस तरह से आर्थिक विकास के होता है। बट फाइनल कंक्लूजन हमारा यहाँ देखने को ये मिलता है कि भाई इनमें मतभेद हैं। हर स्टेज को लेके हर साइंटिफिक तौर पे जो भी है उसका एक पुख्ता प्रूफ जो है हमें अगर हम बात करें तो हमें नहीं मिलता है। तो यही सर्वमान्य ट्रुथ ट्रुथ यही है कि हर स्टेज जो होती है हर स्टेज में जाके गुजरती है। हो सकता है उसका काल छोटा हो लेकिन उसको टच करते हुए निकलती है। ओवरऑल कंसेप्ट इसका यही है। पर जिस तरह से ये कुछ अर्थशास्त्री इस तरह से बता रहे हैं, ये जैसे जंगली अवस्था, ये वाली अवस्था, उन्नत अवस्था, इसका कोई प्रमाण अभी तक नहीं है। और ये एक तरह से बात करें तो बेसिकली द्वंद्व और मतभेद के ऊपर ही ज़्यादा कायम आगे रहती है। फिर आर्थिक समृद्धि दर क्या होती है दोस्तों? देखो इकोनॉमिक ग्रोथ, आर्थिक समृद्धि बता चुका हूँ। इकोनॉमिक अगर मैं बात करूँ इकोनॉमिक एक मतलब आर्थिक समृद्धि की। तो देखो दोस्तों, आर्थिक समृद्धि में ध्यान रखिएगा कि इसमें मात्रात्मक चीज़ों को जो है नापा जाता है और इसमें ये होता है कि भाई हमारे देश की जीडीपी कितनी इंक्रीज़ हुई, मतलब कि परसेंटेज, मतलब जहाँ पे काउंट किया जा सके तो उसको बेसिकली हम आर्थिक समृद्धि के तौर पे जो है समझते हैं। जैसे कि आर्थिक समृद्धि से आज से सकल राष्ट्रीय उत्पाद या फिर सकल राष्ट्रीय जो घरेलू उत्पाद या फिर सकल राष्ट्रीय उत्पाद एवं प्रति व्यक्ति आय में निरंतर वृद्धि होने से भी होता है। देखो जब वृद्धि आ गया तो डेफिनेटली वृद्धि का वर्ड आएगा और आर्थिक समृद्धि में अगर दर में अगर कमी आ रही है तो फिर इसको कमी से डिनोट किया जाएगा। तो ये सब चीज़ें जो है बेसिकली अगर बात करें तो इसमें हम ये मतलब सारी चीज़ें जो काउंट करते हैं। बेसिकली अगर बात करें तो किसी अर्थव्यवस्था में होने वाली मात्रात्मक परिवर्तन ही आर्थिक समृद्धि कहलाती है। तो इस चीज़ को जब ही लग गया तो इसका मतलब यही समझिएगा कि मात्रात्मक परिवर्तन मतलब कि आर्थिक समृद्धि के तौर पर हम चीज़ों को जो है समझते हैं। फिर दो तरह की आर्थिक समृद्धि हमें जो देखने को मिलती है, जिसमें कुल उत्पादन में वृद्धि और प्रति व्यक्ति उत्पादन में वृद्धि। तो दोस्तों कुल माने हो गया कि भाई क्या ओवरऑल प्रोडक्शन कितना है किसी देश का। मान लो मान लो हमारे देश में मान लो पाँच कंपनियाँ हैं तो इनका जो टोटल प्रोडक्शन होगा, मान लो इसने एक एग्जांपल के थ्रू समझा देता हूँ, अदरवाइज फिर आपको दिक्कत होगी। ऐसे ऐसे समझिए, मान लीजिए हमारे, मान लीजिए इंडिया में हमारे देश में पाँच ही कंपनियाँ हैं। हाइपोथेटिकल सिचुएशन से समझाता हूँ ताकि आपको बहुत एक ईजी इकोनॉमिक समझे। मान लो एक फर्म ये रही, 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 ये मान लो कुछ भी यार, कुछ भी मान लो बेचे, मान लो ईयरफोन बना रही है, मान लो इसने बीस ईयरफोन बनाए पूरे साल में, इसने मान लो इसने तीस बना दिए, इसने चालीस बना दिए, इसने पचास बना दिए, इसने मान लीजिए साठ बना दिए, तो कितने हुए टोटल? अगर इनको टोटल करेंगे तो कितना आएगा? छः पाँच ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, पंद्रह पाँच बीस, राइट। मान लो इन्होंने टोटल मिला के दो सौ इन्होंने किया, तो अगर टोटल प्रोडक्शन की बात करें तो इन्होंने भाई 200 का उत्पादन किया, जैसे कि इसमें यहाँ पे मैंने आपको समझाया, यहाँ पे कुल उत्पादन में वृद्धि, ठीक है, 200 प्रोडक्शन किया। प्रति व्यक्ति में इसमें ये होगा, प्रति व्यक्ति में ये होगा कि ये पाँच फर्म है, इनको बटे में पाँच कर दो तो ये आपका चालीस आया, मतलब प्रति व्यक्ति क्या आया, ये आया आपका चालीस। लेकिन यहाँ पे वृद्धि से संबंधित है, वृद्धि का मतलब ये है कि यहाँ पे फिर हम कंपेयर करेंगे एक और कि भाई मान लो 2019 में इन्होंने इतने बनाए, 2020 में हो सकता है 20 वाले ने 30 बना लिए हों, 30 वाले ने 40 बना लिए हों, 40 वाले ने 50 बना लिए, 50 वाले ने 60 बना लिए, इसने 70 बना लिए। इनका टोटल करो, जो भी टोटल आएगा इसमें से उठा के, जो भी मतलब ये टोटल आया इसको इसमें से उठा के माइनस कर दो। मान लो इसका मान लो 300 आया तो मान लो इसका 200 आ गया, तो ये हमारी वृद्धि कितनी हुई, 100 के आसपास हुई। तो ऐसे कि जैसे हमारी प्रति व्यक्ति आय में भी कहीं ना कहीं हमें थोड़ी बहुत अगर वृद्धि होगी तो फिर इसको आर्थिक समृद्धि के तौर पर समझेंगे। समझ आ गया? आई होप आपको समझ आ गया होगा इस चीज़ को लेकर। फिर आर्थिक समृद्धि और आर्थिक विकास में कुछ अगर बात करें तो मापक होते हैं, जैसे कि ये ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ। जैसे इसके मापक में भाई हम अगर हम बात करें तो जीडीपी, जीएनपी, एनडीपी और एनएनपी और पीसीआई, ये सब चीज़ों को जो है इसमें जो समावेश किया जाता है, मतलब इसके थ्रू ही मतलब चीज़ें जो होती है बेसिकली जो है निकली जाती हैं। आर्थिक विकास के माप माप के मापक में अगर बात करें तो इसमें एचडीआई हो गया, जीडीआई हो गया, जैम हो गया और ये जी डब्ल्यू हो गया, एम पी आई हो गया, टेक्नोलॉजी हो गया और हैप्पी इंडेक्स हो गया। इन सब चीज़ों को जो इसमें जो है अगर बात करें तो मापा जाता है। देखो यहाँ से भी क्वेश्चन निकल सकता है। क्वेश्चन कैसे निकल सकता है?
हो सकता है यूपीएससी क्वेश्चन घुमा के पूछे कि आर्थिक समृद्धि में कौन कौन से मापक जो होते हैं वो काउंट किए जा सकते हैं, तो हो सकता है इसके साथ ये भी डाल के कोई एक आधा पॉइंट इसमें ये भी डाल दें, तो फिर आपको यहाँ पे पहचान करनी होगी। तो जिस वजह से एक एक पीपीटी जो होती है बहुत इंपॉर्टेंट होती है दोस्तों। इस चीज़ को जो है आपने बिल्कुल अगर बात करें तो आपने चीज़ों को मतलब बिल्कुल अच्छे से मतलब कि जो है समझ के, अगर मैं बोलूँ तो आपको जो है समझ के चलना है, ठीक है। तो ये चीज़ बेसिकली बतानी थी मैंने और आपको ये सारी चीज़ें बताई। अब थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा मतलब अब फटाफट हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। तो दर क्या होती है दोस्तों? देखो दोस्तों, आर्थिक समृद्धि दर की अगर हम बात करें तो इसमें ध्यान रखिएगा कि सकल घरेलू उत्पाद में परि, परिवर्तन की दर आर्थिक समृद्धि दर कहलाती है। मतलब जो भी इनका रेट आता है, जो मतलब जो भी दर आए, मतलब कि जो रेट मतलब कि परिवर्तन की दर आर्थिक समृद्धि दर यहाँ पे जो है कहलाती है। आर्थिक समृद्धि दर में पिछले वर्ष की तुलना में वर्तमान चालू वर्ष की जीडीपी परिवर्तन कमी या वृद्धि पिछले वर्ष के जीडीपी गुणा में ये जो फॉर्मूला है ये निकाला जाता है। जब हम किसी आर्थिक समृद्धि दर निकालते हैं तो ये फॉर्मूला जब हम पुट, पुट करते हैं पिछले वर्ष की तुलना में वर्तमान चालू वर्ष के जीडीपी में परिवर्तन कमी या वृद्धि बटे में पिछले वर्ष का जीडीपी और गुणा में 101 कर देते हैं तो हमारा जो है आर्थिक समृद्धि दर जो हमारा निकल जाता है। विकासशील देशों, यहाँ एक एनालिटिकल पॉइंट ये है दोस्तों कि विकासशील देशों में आर्थिक समृद्धि दर का को वास्तविक विकास में परिवर्तन करना अर्थव्यवस्था की सबसे बड़ी समस्या होती है। देखो इस पॉइंट को बहुत अच्छे से समझने की कोशिश कीजिएगा कि आर्थिक समृद्धि की दर, देखो वास्तविक विकास को में परिवर्तन करना बहुत बड़ी समस्या है। देखो हो सकता है हमारा देश कागजों पे अच्छा चल रहा हो, बोलते हैं ना कि आपने सुना भी होगी कहावत कि सरकारी काम सिर्फ कागजों पे चलते हैं, हकीकत कुछ और होती है। जैसे कि योजनाएं तो सिर्फ नाम की चलती हैं, जैसे कि आप समझ रहे होंगे मैं मतलब क्या कहना चाह रहा हूँ। तो उसी के जैसे इसमें यहाँ पे यही बोला गया है कि हो सकता है योजना तो मतलब इस पे चल रही हो, लेकिन कहीं ना कहीं मतलब इनको व्यवस्था को जो है मतलब बढ़िया से प्राप्त करना, ये भी कहीं ना कहीं बात करें तो बहुत बड़ी हमारी तरफ से जो है चुनौती जो है हमें स्पेशली जो हमें देखने को मिलती है। बाकी समृद्धि से जुड़े महत्वपूर्ण शब्द भी हम थोड़ा सा देख लेते हैं फटाफट। देखो दोस्तों, समृद्धि से जुड़े शब्द का मतलब होता है कि समृद्धि दर में कमी। कमी का मतलब यहाँ पे ये होता है कि स्लो डाउन। स्लो डाउन, देखो दोस्तों स्लो डाउन का मतलब ये होता है कि जब अर्थव्यवस्था में जीडीपी के बढ़ने की जो दर होती है थोड़ी सी धीमी हो जाए और लेकिन वृद्धि सकारात्मक ही बनी रहे, तो उस तब उस इस उस स्थिति को जो है विकास दर में कमी कहते हैं। मैं एग्जाम्पल के तौर पर समझाता हूँ। मान लीजिए भारत अभी दस प्रतिशत के हिसाब से जीडीपी के हिसाब से बढ़ रहा है और अगर कहीं ये तीन परसेंट हो जाए, चार परसेंट हो जाए, तो इसको हम बोलेंगे स्लो डाउन, यानी कि समृद्धि दर में जो हमें जो है कमी देखने को मिल रही है। संकुचन फिर किसे कहते हैं, कंट्रैक्शन किसे कहते हैं? तो जब किसी वर्ष की किसी तिमाही में समृद्धि दर नकारात्मक चली जाती है, जैसे कि अभी आपने देखा होगा, मैंने आपको आपको एक बताया, अभी आपने सुना भी होगा, माइनस ट्वेंटी थ्री परसेंट जो है हमारी तीन महीने की चली गई है। तो इसका मतलब ये है कि हमारी अर्थव्यवस्था में संकुचन हो रहा है। क्यों? क्योंकि एक तिमाही, तिमाही में कितने होते हैं, तीन महीने, इस चीज़ को याद रखिएगा। तो तिमाही में जब समृद्धि दर नकारात्मक चली जाती है, क्योंकि माइनस ट्वेंटी थ्री चली गई है, अगर पॉजिटिव होती तो संकुचन नहीं बोलेंगे, यानी कि अगर मान लीजिए 0.1 होता तो इस कंडीशन में तीन महीने में संकुचन नहीं होगा। लेकिन इसमें जो है नेगेटिव जाना, नकारात्मक, मतलब इसमें जो है ग्रोथ रेट जो होती है बिल्कुल नेगेटिव की तरफ, मतलब ज़ीरो से भी कम चली जाती है, तो फिर उसको जो है हम संकुचन के तौर पे जो है समझते हैं, तो इसको हम संकुचन कहते हैं। फिर मंदी क्या होता है? मंदी में <coughs> ये होता है कि दो तिमाहियों को मतलब कि इनके आंकड़ों को मिला के जब आंकड़े जो बिल्कुल नकारात्मक आ रहे होते हैं तो हम कह सकते हैं कि हमारी अर्थव्यवस्था जो है वो कहीं ना कहीं मंदी की तरफ जो है धीरे धीरे बढ़ रही है। लेकिन अब यहाँ पे एक वर्ड ध्यान रखिएगा, यहाँ पे जो है मिनिमम दो तिमाही के बारे में बताया गया है और, और अधिकतम के बारे में ये चीज़ कंफ्यूज है कि अधिकतम कितने आंकड़े हम ले सकते हैं कितने महीनों के। यहाँ पे इन्होंने बोला कि मिनिमम दो तिमाही, तो हो सकता है सरकार का मन यहाँ पे, अब भारत सरकार का मन करेगा तो वो दो तिमाही के हिसाब से अपने हिसाब से ले भी सकती है, नहीं भी ले सकती, क्योंकि कोई भी अर्थव्यवस्था, कोई भी एक अगर मैं भारतीय अर्थव्यवस्था की बात करूँ, कोई भी सरकार नहीं चाहेगी कि उसका देश मंदी का शिकार हो और इससे रिलेटेड, क्योंकि इससे फिर बहुत बड़ा एक नेगेटिव इम्पैक्ट हमें जो है देखने को मिलता है। तो अवसाद किसको कहते हैं? देखो दोस्तों, अवसाद में ये होता है कि मंदी से भयानक स्थिति होती है। इस, इस स्थिति में अगर बात करें तो वस्तु की कीमतों का गिरना भी आ जाता है। यहाँ पे कंसेप्ट समझाऊंगा, वस्तुओं का, वस्तुओं की कीमत का गिरना, और यहाँ अर्थव्यवस्था के लिए सर्वाधिक गर्मी स्थिति होती है क्योंकि मजदूर, जो मजदूरी के कम होने से बेरोजगारी बढ़ जाती है। ध्यान समझना। देखो इसमें यह होता है कि जैसे कि मान लीजिए आपकी एक फर्म है, देखो मैं हाइपोथेटिकल क्वेश्चंस देता हूँ ताकि आपको बहुत जल्दी कैच कर सकें चीज़ों को। आपकी एक फर्म है, <clears throat> मान लो यार आप मोबाइल फ़ोन ही बना रहे हो, चलो कोई भी आप अपना खुद का ब्रांड बना रहे हो मोबाइल फ़ोन, और आपके पास मान लीजिए ट्वेंटी लेबर्स हैं, <clears throat> ठीक ठाक प्रोप्राइटरशिप है आपके पास, और आप महीने में जो है मान के चले हज़ार फ़ोन बनाते हैं, तो आपका घर का गुजारा बढ़िया से ले ला के आपको मान लीजिए दो लाख रुपए प्रॉफिट हर महीने आपको होता है, ठीक है, कंडीशन ये लेते हैं। अब अब आपको यहाँ पे ये पता चला कि भाई मंदी आ रही है क्योंकि लॉकडाउन लग गया, फिर जो भी लग गया जैसा भी है, आप इस, इस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिए। मान लीजिए लॉकडाउन लग गया, इसके कारण आपकी फैक्ट्री में कोई कारोबार भी नहीं हो पाया और काफ़ी दिक्कतें होंगी क्योंकि फैक्ट्रियाँ बंद, बंद हो रही हैं। तो इस सिचुएशन में क्या होगा, आप क्या करेंगे <clears throat> भाई बीस में से जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेबर हैं, मान लीजिए फाइनेंस वाला हो गया, मार्केटिंग वाला हो गया, या जो भी है, मतलब मान लीजिए आपको लगा कि यार दस लेबर मैं निकाल सकता हूँ, दस से फ़िलहाल मैं काम चला सकता हूँ, तो आपने क्या किया, दस बंदों को किक आउट कर दिया, दस बचे। अब ये दस बंदे जो हैं प्रोडक्शन तो कर रहे हैं लेकिन डिमांड नहीं है। भाई आप हज़ार फ़ोन क्यों बनाएंगे? आखिर आप जब हज़ार फ़ोन बनाएंगे तो कहीं ना कहीं आपको, आपको भी रॉ मटेरियल लेना पड़ेगा बाहर से। भाई फ़ोन में भी काफ़ी चीज़ें होती हैं, प्रोसेसर होता है, ये होता है, रैम रोम जो भी है बाहर से लेंगे।
आपको जब भाई जब डिमांड आएगी, जब भी आपको देखेंगे ना कि आपकी सेल, हाँ भी आप एक एवरेज निकालेंगे, जब आपको लगा कि आपकी सेल गिर रही है क्योंकि ऑलरेडी मंदी चल रही है, तो आप क्या करेंगे, आगे से रॉ मटेरियल नहीं मंगाएंगे। आप हज़ार की जगह मान लीजिए पाँच सौ की प्रोडक्शन करना स्टार्ट करेंगे अगले महीने मान लीजिए, राइट। फिर भी डिमांड नहीं क्रिएट हो रही क्योंकि मंदी का समय, तो हो सकता है आप चार सौ पे आ जाएं, फिर तीन सौ पे आ जाएं, फिर दो सौ पे आ जाएं, फिर एक, एक ऐसी जगह आ जाएंगे। अगर प्रोडक्शन आप इंक्रीज़ करते हैं, मतलब प्रोडक्शन भी स्टार्ट करते हैं तो भी आपको घाटा है। क्यों? क्योंकि जितने आपके प्रोडक्ट बिक रहे हैं उतने आपकी लागत आ रही है। लागत का मतलब भी सैलरी है, पेशा है, सब कुछ है। अगर मान लो अगर आप दुकान पे ही हैं, मान लीजिए कोई दुकान भी खोलते हैं, कपड़ों की भी दुकान मान लो, छोटी सी एक शॉप खोलते हैं, भाई दुकान का किराया भी तो जाता ही है ना भाई, दो हज़ार, ढाई हज़ार, तीन हज़ार, फिर लाइट भी जाती है, उतनी की सेल नहीं हो रही पूरे महीने में, मान लो दो हज़ार की सेल नहीं हो रही और दो ढाई हज़ार रुपये किराया जाता है, तो उसके इसमें क्या करेंगे फिर आप? दो ही ऑप्शन, या तो घाटे में चलाओ या फिर बंद कर दो। तो घाटे में चलाओ ये फिलॉसफी हमारे इंडियन में है नहीं, क्योंकि इनके पास इतनी सेविंग्स नहीं होती हैं, तो बेटर है फिर बंद करो, फिर सामान निकाल लो वहाँ से दुकान में से। तो जिसके कारण तो जब चीज़ें, जब लोग बेरोज़गार होंगे तो कहीं ना कहीं फिर इनको, अब काफ़ी लोग बेरोज़गार हैं, काम की कमी है, मतलब काम ही नहीं है, तो लोग क्या करेंगे, हो सकता है कोई पाँच सौ रुपये दिहाड़ी भी कमा रहा हो, भाई काम ही नहीं है मार्केट में, लेकिन दिहाड़ी मिले तो चले यार तुम दो सौ रुपये दे देना, कोई नहीं। जैसे कि फॉर एग्जांपल अभी देख लो मुखर्जी नगर का सीन देख लो, पहले यही एक, एक फ्लैट जो है नौ हज़ार का देते थे, अब चार हज़ार के धक्के खा रहे हैं मुखर्जी नगर में ही। आप समझे मेरी बात को? तो इस जिसके कारण जब डिमांड कम होती चली जाएगी तो इसके कारण फिर ये अवसाद की स्थिति आती है, जो हमारी अर्थव्यवस्था के लिए बहुत ज़्यादा भयंकर स्थिति जो है होती है। बाकी वित्तीय बाजार का भारी मात्रा में गिरना ये तीव्र मंदी के हिसाब से आता है। देखो इसके पीछे क्या होता है, इसको समझना कि भाई स्पेक्चुअल एक चीज़ होती है, मतलब कि आप बोल सकते हैं जैसे कि भाई पता चल गया कि भाई भारत मंदी का शिकार हो रहा है, तो अब F I I portfolio investment, ऐसे समझो कि भाई विदेश वालों ने भारत के अंदर पैसा लगा रखा है प्रॉफिट अर्न करने के लिए, तो जब उनको पता चलेगा कि मंदी हो रखी है तो उसके इसमें क्या करेंगे फिर ये लोग, ये लोग तुरंत पैसा निकालना स्टार्ट कर देंगे। भाई क्यों अपनी मनी क्यों रिस्क लेगा भाई, उनको पता है, क्योंकि आपको पता है कि ज़्यादातर पैसा शेयर मार्केट में लगा रहता है, जब बैंकिंग पढ़ाऊंगा जब समझाऊंगा, तो उसी के कारण जब सारे विदेशी लोग अपना पैसा निकाल लेते हैं मार्केट कोलैप्स हो जाती है। जब मार्केट में पैसा नहीं रहेगा तो ऑटोमेटिक मार्केट खत्म हो जाएगी। तो जिसके कारण इस तरह की चीज़ों को जो है सामना जो है हमें, अगर हम बात करें तो हमें जो है देखने को मिलता है। बाकी ये है आर्थिक समृद्धि और आर्थिक में अंतर, ये ऑलरेडी मैं काफ़ी अच्छे डेप्थ में समझा चुका हूँ। ये मात्रात्मक है, ये गुणात्मक है, ये संकीर्ण अवधारणा है, ये काफ़ी बड़ी व्यापक अवधारणा है, ये स्वचालित प्रक्रिया है, ये एक निर्देशित प्रक्रिया है। स्वचालित मतलब ये ऑटोमेटिक होती रहती है। इसको एक आर्थिक विकास के लिए हमें एक निर्देश देना होता है, मतलब कि हमें एक प्लानिंग करनी होती है, एक चीज़ से आगे बढ़ना होता है, इसको सोचना पड़ता है। तो ये एक, एक तरह से बात करें कमांड एरिया की तरफ बढ़ती है कि कमांड के हिसाब से जो है चीज़ें जो है यहाँ पे जो है चलती हैं। बाकी ये है कि यूएनडीपी का भी कुछ दृष्टिकोण है, इसको आप देख लीजिएगा अपने हिसाब से। ये कुछ खास नहीं है, जस्ट फॉर आपकी स्टेजेस के लिए दे रखा है। और लास्ट में ये विकास, आर्थिक विकास और सामाजिक विकास में बस यही फ़र्क है कि अगर जब जब आर्थिक विकास बढ़ेगा तो यहाँ पे एक सामाजिक विकास का भी मतलब कंसेप्ट है कि भी सामाजिक विकास भी बढ़ेगा। ऐसा नहीं है कि अगर आर्थिक विकास बढ़ेगा तो <clears throat> मान लीजिए कि सामाजिक विकास नहीं बढ़ेगा, ऐसा नहीं है। इन्होंने ये कंक्लूजन निकाला है कि आर्थिक विकास के साथ साथ मतलब सामाजिक विकास भी बढ़ेगा। बाकी आपके सामने है, ये थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। बाकी आज के लिए इतना ही, थैंक यू एंड प्लीज़ अच्छी लगे तो यार अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, क्योंकि चीज़ें फ्री में हैं और बाकी क्वालिटी होना ना होना ये तो सब आप ही बताएंगे। अच्छी लगे तो डिस लाइक कीजिए और नहीं अच्छी लगे तो डिसलाइक कीजिए। Thank you.